हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका शिवन्या किचन में। आज हम Balushahi दूध शेप में बनाने वाले हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक बड़ी कटोरी मैंने यहाँ मैदा लिया है। अब मैं इसमें एक चम्मच मैं इसमें बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। मैंने एक चम्मच इसमें घी डाल रही हूँ। चम्मच डाले हैं। अब मैं इसमें इस तरह इसको मैं इसमें पानी डाल के सान के आटा तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए Balushahi के लिए मेरा आटा रेडी हो चुका है। देखिए बिल्कुल कहीं से सूखा आटा नहीं दिख रहा है, बिल्कुल अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। अब मैंने इसको 10 मिनट तक लिए रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। तो जब तक 10 मिनट नहीं हो जाते तब तक Balushahi के लिए मैंने यहाँ चाशनी तैयार कर लेती हूँ। तो दोस्तों, चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक गिलास पानी लिया है, आधा कटोरी चीनी ली हूँ। सो टोटल एक गिलास पानी में आधा कटोरी चीनी ली हूँ। मैंने यहाँ गैस को ऑन कर लिया है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखें। मैंने इसमें चार पाँच इलायची डाली है, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। ज़्यादा गाढ़ा ना करें चाशनी को। तो दोस्तों, मेरा चाशनी रेडी हो चुका है। टोटल सिक्स मिनट में चाशनी मैंने रेडी किया है। चलते हैं अब Balushahi बनाने। दस मिनट हो गया है। एक बार और मिला लेंगे इसको हम अच्छे से, बिल्कुल इसी तरह अच्छे से मिला लीजिए। तो आटा तैयार हो गया है। तो हाथ से इस तरह आप करें गोल और बेलें इसको अच्छी तरह सेप दें। इसी तरह आप अच्छे से गोल बेलते रहिए। तो अब यहाँ हम एक कट लगाएँगे इसी तरह, और वापस इसको हमको बेलना है। जिस तरह हम बेल रहे हैं उसी तरह आप बेलते रहिए। वापस मैं इस पर कट करूँगी। अगेन इस तरह हम बेलते रहेंगे।
इसको वापस कट करेंगे और फिर बेलेंगे। अगेन यहाँ पर हम एक कट लगाएँगे और फिर बेलेंगे। फिर लास्ट में इस तरह से कट कर लेना है। टोटल चार भागों में, टोटल चार भागों में इसको कट कर लेंगे। इस तरह से आप कट कर लीजिए। दोस्तों, Balushahi का आप दो शेप में दे सकते हैं, चाहे तो इसी शेप में आप रहने दें, नहीं तो आप अपने हाथों से इस तरह करके गोल शेप दे दीजिए और एक उंगली से इस तरह प्रेस करके इस तरह Balushahi का शेप दे दीजिए। तो मैं सारे बना लेती हूँ। तो मैंने गैस को ऑन कर लिया है। जब तेल गरम हो जाएगा तो गैस को मीडियम फ्लेम पर करके Balushahi को एक एक करके एक बार में आपको जितना तेल रहे, जितना आटे उसी के अनुसार से आप डालें। दोस्तों, मेरा तेल गरम हो चुका है, गैस को मैं मीडियम फ्लेम पर कर दी हूँ। अब मैं इसमें एक एक करके Balushahi डालूँगी। Balushahi को बीच बीच में उलट पुलट करते रहें। जब देखें कि भूरा कलर का हो रहा है तो बीच बीच में इसको उलट पुलट करते रहें, जैसे मैंने कर रही हूँ। तो इसी तरह Balushahi को आप रेडी कर लीजिए। दोस्तों, जब भूरा कलर का हो जाए तो समझिए मेरा Balushahi रेडी है। देखिए दोस्तों, मेरा Balushahi रेडी हो चुका है, भूरा हो गया है। दोस्तों, मैंने Balushahi आठ मिनट में रेडी किया है। मैं इसको जल्दी गरम में ही पाग में डाल देती हूँ ताकि अच्छा से इसको पेस जाए अंदर तक ले पाग। अब मैं बाकी का Balushahi रेडी कर लेती हूँ। तो दोस्तों, मेरा Balushahi बनके अब रेडी है। दोस्तों, मेरा पाग कम हो गया था इसलिए दोबारा पाग बनाना पड़ा, इसलिए आप थोड़ा सा ज़्यादा कर लीजिएगा। मैंने बनाया है जितना चाशनी उससे डबल आप बना लीजिएगा। आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए आप सेफ रहिए, खुश रहिए। Till then, bye bye.